हेलो फ्रेंज तो आज मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी नास्ते की रेसेपी जो कि हम इसे बनाएंगे पत्ता गोभी और मसूर डाल से बनाने वाले हैं और ये खाने में बहुत ही एदर टेस्टी लगती है फ्रेंज तो जब भी आपको कुछ नाए और खाये तो चलिए फिर हम रेसीपी को फटाफट बनाना सुरू करते हैं तो चलिए सब से पहले यहां पे मैंने बाउल ले लिया है और यहां पे मैने लिया है आधा कप मसूर का दाल आप देख सकते हूँ और wt Θण दौट पसंद से दाल ले सकते हो चाहे तो मूंग दाल या फिर आप चना दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हो और अब हम इस दाल को अच्छे से 3-4 बार वाश करेंगे इसे वाश करना बहुत ही जरूरी है क्योंकि दाल में बहुत ही स्टार्च होता है इसलिए कम से कम आप 3-4 बार इसे दोए तो अच्छे तरीके से इसे रगर रगर करके साप कर ले तो यह देखिए मैंने इसे 3-4 बार अच्छे तरीके से धो लिया था और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर दाल को फूलने के लिए 15-20 मिट के लिए डखके छोड़ देते हैं और इधर मैंने दो कब पत इसे तरीके से मिला देना है और हम इसे 5-6 मिनट के लिए साइड में हम इसे छोड़ देंगे ताकि पत्ता गोबी हमारा सौप्ट हो जाए तो यह देखिए 5 मिनट बाद आप देख सकते हो पत्ता गोबी हमारा कितना ज़दा सौप्ट हो चुका है और अब हम क्या करेंगे इसको मसल मसल करके पत्ता गोबी में जो पानी होता है उसे हमें निकाल देना है तो अब आप देखिएगा धीरे धीरे इसमें कितना सारा पानी निकलेगा तो ये देखिए आप देख सकते हैं और ठंड का मौसम आ चुका है और ठंड का मौसम में बाजार में बहुत हरा भरा पत्ता को भी मिलता है तो क्यों ना आप इस समय एकदम गर्म गर्म इस नास्ते को ट्राय करें आपको बहुत ही अच्छा लगेगा बहुत ही पसंद आएगा खाने में बहुत ज़्यादे यमी लगती है ये नास्ता तो ये देखे इसमें से कितना सारा पानी निकला है और अब यहां पर दूसरा कोई दाल लेते हो तो उसे समय लगता है फूलने में उसका पानी मैंने फेक दिया है और अब हम क्या करेंगे एक यहां पर मिक्सर का जार ले लेंगे और उसमें सब दाल को मैं डाल देती हूँ और थोड़ा सा हमें हलका सा इसे दरदरा पीस लेना है ज़ बी डाल देते हैं और अब हम इसमें डाल देंगे 4-5 बारिक्परण हुआ हरी मेर्च आप यहां पे तीका कम खाते हो तो कम डाले अब मैं इसमें डाल रहे हूं बारीक्परण हुआ हरा धनिया ठेर सारा स्वाधनुसर 1.0। तो यहां पर पाने डालने का जोरत नहीं पड़ेगा तो यह देखिए मिक्स हो चुका है अगर आपको लगे एक दो चमच पानी जाएगा तो आप डाल सकते हो यह इसी तरीके से मिक्स हो चुका है और अब हम हाथों पे हलका सा तेल लगा लेंगे उसके बाद हम इसको थोड़ा सा लेंगे यह मिक्सर और इसे बॉल का सेप में बना लेंगे और अब हम इसको क्या करेंगे हाथों में राउंड राउंड इस तरीके से घुमा करके इसको चप्टा कर लेंगे जिस तरीके से हम आलू का टिक्की बनाते हैं उसी तरीके से सेम बना लेना है आप देख सकते हो और सभी को हम इसी तरीके से बना करके त्यार कर लेंगे फ्रेंस तो चरी अब हम इसको फ्राइ करते हैं तो फ्राइ करने के लिए पहले से ही मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था और ये अच्छा गरम हो चुका है हलका गरम तेल नहीं चाहिए और अब हम इसको medium flame पे fry करेंगे तो जितना आपका कड़ाई में आए आप उतना डाल दे आप इसको medium flame पे ही fry करें नहीं तो फिर ये अंदर से कच्छी रह जाएंगी और उपर से पक जाएगा अगर आप इसे high flame पे fry करोगे तो इसे एकदम patience के साथ fry करना है तभी आपका जो नास्ता है उपर से कुलकुरा बनेगा ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है आप इसको एक बर जरूद से बनाना आपके बच्चों को भी इन्हें बहुत ही पसंद आएगा आप उसे बना करके उन्हें टिफिन में भी दे सकते हो तो अब आप देख सकते हो फ्रेंस ये fry हो चुका है बहुत ही बढ़िया तरीके से और इसमें कितना प्यारा सा कलर आ चुका है तो ये नास्ता हमारा फ्राय हो चुका है और अब हम इन नास्तों को निकाल लेते हैं आपको इसे फ्राय करते हो बस कई बातों का ध्यान देना है इसे मीरियम फिलम पे फ्राय करना है और ये अच्छा सा कुरकुरा हो जाए फिर इसे निकाल ले और सभी नास्तों को इसी तरह फ्राय कर लेना है तो ये लिजे फ्रेंज हमारा पत्ता गोभी और मसूर दाल से गरमा गरम नास्ता बन करके तेयार हो चुका है तो आप इस रेसिपी को जरूर बनाए और कॉमेंट करके बताना कि आपकी नास्ता कैसी बनी है आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज जरूर से एक लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को एक छोट इसी रिक्वेस्ट है अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और अपने फैमली और फ्रेंस के साथ इस वीडियो को जरूर से सैर करना फ्रेंस तो आप देख सकते हो हमारा नास्ता कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है अंदर से सौप्ट और उपर से बहुत ही कुरकुरा बनता है ये तो फिर मिलते हम एक नई रेसिपी के साथ अब तक लिए बाई बाई